बियार के नलंदा जिलिंग में इस दिन नलंदा बिस्पिद्याली दुनिया के सबसे परचिन बिद्याले में से एक था लेकिन साल 1199 में कैसी घट ना हुआ जब बियार के सासक बक्तियार खिलजी ने नलंदा बिस्पिद्याली को आग के हवाले कर दिये दोस्तों कौन थे वक्तियार खिलजी? एक तैयार हूतिन मुहम्मध बिन वक्तियार खिलजी सीफ सलार था जो खिलजी ने 1203 इस बिमें बियार पर जीथ हासिलाइए दिल्ली में अपने रग्रिति कद्ध को उचक किया और इसके अगले ही सल खिलजी ने बंगाल पर भीजाई पर इसलाम को अस्थापित करने में अहम भूम का निभाई दोस्तों बक्तियार खिलजी के अध्यस पर अक्चर्च राहूल को बुलाया गया इसी दौरान इलाज से पहले ही खिलजी ने अक्चर्च दो सर्थों पर रखे पहली हुआ किसी इंदुस्तानी का दवाई से वह नह से इतने पढ़िये और ठीक हो जाएंगे तो खिलजी ने पढ़ा और वह ठीक हो गए लेकिन खूस होने के बजाए उसने गुस्ते से चिल्मिलाते हुए कहा कि आकिर उसके हकीमों से इन भरतिये पाउधे का ज्यान सिरेश्ट कैसे हैं बोत धर्म और आयुब्यत का इससास म अधर ने कुरान के कुछ प्रिष्टों के कोने पर एक दावा का अधिरेश्टे लेप लगा दिया था इसी दवरान खिल्जी ने जब थूप लगा कर पेच प्लटना सुरू किये तो लेप उच्छी जीप के सारे पेट में चल गया और वह कुछी दिनों में ठीक हो गए द इस दुखत गर्टना में हजर धर्मचर वह बहुत पिक्षुक मरे गएं सिर्फ इतना ही नहीं इसके पाद इस सनकीष सासक निमपूरी नलंदा को आपके हवाले करने का अधिश्ट दिये नलंदा वह जगह हैं जा 36 सत अबदी में युकोडिया जपान चीन तीपत और तु दुनिया का नमबर वन था और दुनिया का नमबर वन दा था